हेलो गाइस, वीडियो शुरू करने से पहले kindly please subscribe my channel and also hit the bell icon and Instagram पर भी कभी कभी फॉलो कर लिया करो यार। कंटिन्यूसली वीडियो क्यों नहीं आ रही? बिकॉज मेरे एग्ज़ाम्स चल रहे हैं यार, एग्ज़ाम्स समझा करो। मैं एग्ज़ाम्स के बीच में भी अपनी वीडियो बना रही हूँ, मतलब मुझे पढ़ना लिखना नहीं है, इसका मतलब ये है। कोई नहीं, कौन सा हमें टॉप करना है, पास ही तो होना है यार। यूरी को सेरा के फोर्स करने पर लंच के लिए जाना पड़ता है, बट सेरा के चलते बेचारी जीना का कहीं नंबर लगने वाला है, इसके चलते जीना उसके साथ नहीं जा पाती। इसके बाद वो लंच भी नहीं करती एंड यूरी को लगता है यार ये तो बड़ी ज़्यादती हो गई, वो मेरी फ्रेंड है उसने लंच भी नहीं किया। इसके लिए उसके लिए कुछ स्नैक्स लेकर जा रही होती है, बट जब वो क्लास में एंट्री मारती है वो ग्लास के बाहर से देखती है कि क्लास के अंदर कुछ अजीब ही हो रहा है। दरअसल कांग वुक जीना से बात कराता है एंड अब यूरी को लगता है कि यार ये तो ये स्कूल भी छुड़वाएगा। इसके बाद उसे लगता है कि शायद ये जीना से बात कर रहा है एंड आफ्टर दैट जीना इसके लिए फॉल एंड लव हो जाएगी एंड आफ्टर दैट क्या होगा, मुझे ये सब बुली करेंगे एंड मुझे स्कूल छोड़ कर भी जाना पड़ेगा। बट बट यार ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला। इसके बाद वो कांग से बात करती है और वो उसे समझाती है कि सुनो, तुम पहले ही एक बार मेरी ज़िंदगी बर्बाद कर चुके हो, बट प्लीज़ अब मत आओ। कांग कहता है कि यार मामला तो समझा करो, इतनी मिसअंडरस्टैंडिंग पालने की ज़रूरत क्या है। वो उसे बताता है कि वो तो बस जीना से बात कर रहा था क्योंकि वो नहीं चाहता कि जीना भी उसका साथ छोड़ दे, बिकॉज़ जीना उसे सच में बहुत ज़्यादा पसंद करती है एंड वो एकदम ट्रू ट्रू वाली फ्रेंड है, तुम्हारी पुरानी फ्रेंड्स की तरह नहीं है जो तुम्हें छोड़ देंगी। इसके बाद जीना कहती है कि ओ हेलो, अब तुम्हें ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं है, मुझे पता है कि कौन ट्रू है और कौन गलत है। इसके बाद वो कहती है कि तुम इतने ज़्यादा इंटरफेयर मत करो एंड वो गुस्सा हो जाती है बिकॉज शी डोंट लाइक कि कोई इतना ज़्यादा इंटरफेयर करे, खासकर कांग वो जिसकी वजह से पहले इतना सब कुछ हो चुका है। इसके बाद कांग उसे बताता है कि मैंने जीना से बात की और वो सच में तुम्हें समझती है। वो कह रही थी कि वो ज़्यादा माइंड नहीं करती बिकॉज सेरा तो ऐसी है ही, लेकिन यूरी तो हमेशा उसकी ट्रू फ्रेंड है। इसके बाद जीना को लगता है कि सच में यार, लेकिन फिर भी वो कांगबू को सुनाती रहती है। दरअसल हम इस क्लास की टॉपर यूनमिन की बात करें तो जीना और सेरा की लड़ाई से काफ़ी ज़्यादा परेशान हो चुकी थी, तो वो इन दोनों पर चिल्लाती है और कहती है कि सुनो, अगर तुम लोगों की वजह से मेरे नंबर कम आए तो तुम लोग रिस्पॉन्सिबिलिटी लोगे क्या इसकी। इसके बाद सेरा और जीना चुप हो जाते हैं। वो कहती है कि प्लीज़ अब शांत हो जाओ, फाइनल्स आने वाले हैं, मुझे पढ़ना है, तुम लोगों को नहीं पढ़ना तो बाहर जाकर लड़ाई करो। आफ्टर दैट यूरी अपनी मॉम के साथ घर चली जाती है। जीना, चांसोल और दोयन रह जाते हैं। यहाँ पर जीना अपने टेक्स्टाग्राम की बात करती है, तभी दोयन को पता चल जाता है कि वो लड़की कोई और नहीं बल्कि जीना है। तभी वो लड़की कहती है कि एक लड़का है जो कि मुझसे काफ़ी डीपली बात करता है, मुझे उससे मिलना चाहिए। तभी चांसोल कहता है कि एक मिनट, क्या तुम फिर से लड़कों से मिलने वाली हो? देखना इस बार भी तुम्हारा हार्ट बुरी तरीके से टूटेगा एंड अब इन चक्करों में मत पड़ो पागल हो, पढ़ाई लिखाई कर लो। इसके बाद दोयन कहता है कि हाँ तुम्हें मिलना चाहिए, मतलब भाई साहब अपना नंबर लगाने पर लगे हैं। यहाँ पर चांसोल को बुरा लगता है, वो सोचता है कि यार इस लड़की का क्या करूँ। चांसोल अभी भी जीना के बारे में ही सोच रहा था, जिसके चक्कर में उसकी स्पोर्ट्स प्रैक्टिस भी काफ़ी अच्छी नहीं चल रही थी एंड बेचारे भाई साहब काफ़ी ज़्यादा डिप्रेस थे।
यहीं पर जब यूरी जा रही होती है तभी कांगवुक उसका पीछा करता है। तभी यूरी को लगता है कि यार अब तो रुकना चाहिए, तो उसे पीछे पड़ कर देखती है और कहती है कि एक मिनट, क्या तुम मुझे फॉलो कर रहे हो? इसके बाद कांगवुक कहता है कि मैं तुम्हें फॉलो नहीं कर रहा हूँ, बट तुम्हारे बैग से सामान ज़रूर तुम्हें फॉलो कर रहा है। इसके बाद जो पीछे दिखती है तो उसकी बैग की जिप सारी खुली हुई थी एंड सारा सामान ऑलरेडी बाहर निकल चुका था। यहाँ पर कांगवुक पीछे से उसकी सारा सामान बटोर रहा था। अब इसे पहले पता था तो पहले नहीं बता सकता था। वैसे कांगवुक को उसे फॉलो ही करना था, अगर फॉलो नहीं करना होता तो पहले ही बता देता कि तुम्हारा सामान गिर रहा है। इसके बाद उसके बैग में सारा सामान रख देता है एंड दोनों साथ साथ में वहाँ से जाते हैं। एंड इतना बेचारे टूटे हुए आशिक के लिए काफ़ी था। बेचारे की खुशी उसके चेहरे से झलक ही आती है। जीना और दोयून काफ़ी टाइम स्पेंड करने लगे थे एंड जीना तो पढ़ाई में थोड़ी डम है तो वो दोयून से थोड़ी हेल्प लेने लगी थी। यहाँ पर जब चांसुल भाई साहब दूर से देखते हैं तो उनके दिल पर तो जैसे गोलियां चल जाती हैं। तभी यून बिन बाहर से आकर कहती है कि तुम उससे जाकर कन्फेस क्यों नहीं कर देते। इतना स्ट्रेट फॉरवर्ड आंसर सुन के चांसुल वाज लाइक सीरियसली, तुम्हें लगता है मैं उसे लाइक करता हूँ? तभी यूनबिन कहती है कि चलो हटो यार, मुझसे बातें मत बनाओ। इसके बाद स्पोर्ट्स प्रैक्टिस टाइम पर चांसुल के पैर में लग जाती है, मतलब उसे काफ़ी ज़्यादा पेन हो जाता है। इसके बाद वो चल भी नहीं पाता। आफ्टर that वो नर्स रूम में रेस्ट कर रहा होता है। तभी जीना उसे देखने के लिए आती है और यहाँ पर जब जीना दूर खड़ी होती है तब चांसुल भाई साहब अपने सपने में थे कि जीना उसके पास आई, उसने उसे प्यार से सहलाया एंड इसके बाद जीना ने उसे किस भी किया। और ये भाई साहब बस सोच ही रहे होते हैं। इतने में ही जीना उसे कहती है कि क्या बड़बड़ा रहे थे, तुम्हारी हालत कैसी है, तुम किसी को किस कर रहे थे क्या? और यहाँ पर चांसुल कहता है कि नहीं नहीं यार बिल्कुल नहीं, मैं तो कुछ भी नहीं कर रहा था, सच में वो सपना था, पता नहीं कहाँ से आ गया। वो कहती है कि मुझे ऐसा लग रहा है कि तुम्हारा पैर नहीं तुम्हारा दिमाग इंजर्ड हुआ है, अपने दिमाग का चेकअप करवाओ, नहीं कहीं पागल ना हो जाओ, मैं नहीं चाहती मेरा कोई फ्रेंड पागल हो जाए। सभी के एम्स कुछ अलग अलग ही होते हैं। यहाँ पर चांसोल को चांसोल को स्पोर्ट्स में अपना करियर बनाना है तो कांगवुक अपनी म्यूजिक में लगा हुआ है। यहाँ पर वो स्वीट सा लोफी म्यूजिक तैयार करता है जिसको वो यूट्यूब पे अपलोड कर देता है। इसके बाद क्या है, वो म्यूजिक सबको पसंद आता है, साथ में यूरी को भी काफ़ी पसंद आता है। उसे ये पता नहीं रहता कि अब कांगवुक ने बनाया है, पसंद ही होती है यार, अब चाहे वो कांगवुक ने बनाया हो, चांसोल ने बनाया हो या फिर दोयों ने बनाया हो। उन और जीना को साथ देखकर बेचारे कांगवुक की हालत तो वैसे ही ख़राब हो जा रही थी और ये दोनों साथ में स्टडी जो करने लगे थे, बेचारे को तो लग रहा था ये दोनों टॉप मारेंगे कि नहीं ये तो पता नहीं, बट इन दोनों को देखते देखते मैं ज़रूर डिप्रेस्ड हो जाऊंगा। न्यू ईयर फोटोशूट के लिए सभी को अपने ड्रेस लाने थे। दरअसल गर्ल्स ने पजामा पहनने का ट्राई किया था, मतलब कि उसे ड्रेसेस पहनेंगी और लड़कों को सूट में आना था। यहाँ पर यून बिन और कांगवुक ये सुनकर जल्दी से क्लास से बाहर निकलते हैं। यून बिन उससे कहती है कि उसे कोचिंग के लिए जाना है। यहाँ पर चांसुल कहता है कि उसे भी कुछ काम है। इसके बाद वो अपनी डेस्टिनी पर चले जाते हैं, बट बात कुछ अलग ही रहती है। दरअसल यून बिन काफ़ी पुअर फैमिली से बिलोंग करती है, इतनी ज़्यादा पुअर है कि वो सारी चीज़ें अफोर्ड भी नहीं कर सकती, जिसके चक्कर में उसे अपनी स्टडी का खर्चा उठाने के लिए पार्ट टाइम जॉब करना होता है एंड कोचिंग करने के बहाने वो एक अपनी पार्ट टाइम जॉब पर जाती है।
और यहाँ पर पार्ट टाइम जॉब करने के साथ साथ वो स्टडी भी करती है। मैं घर बैठकर स्टडी नहीं कर पा रही यार, और ये पार्ट टाइम में भी स्टडी करती है। यहाँ पर यून बेन बाकी लड़की को देख रही होती है जो कि अय्याशियाँ कर रही होती हैं। यहाँ पर वो सोचती है कि सच में फ्रेंडशिप करने के लिए भी मनी की ज़रूरत होती है, जो कि मेरे पास बिल्कुल भी नहीं है। ना ही मेरे पास किसी के लिए टाइम है, ना ही पैसे। कांगवुक जीना की मॉम के शॉप पर जाता है। यहाँ पर जीना को डिलीवरी करनी होती है, बट वो कह देता है कि आंटी मैं कर दूँ। यहाँ पर आंटी कहती है कि नहीं यार तुम परेशान कहाँ हो रहे हो। तभी कांगवुक कहता है कि नहीं नहीं चिंता मत करिए, मैं डिलीवरी कर दूँगा। यहाँ पर कांगवुक इसलिए आया था क्योंकि उसे जीना के डैड का सूट चाहिए होता है, बिकॉज़ कांगवुक भी इतनी अच्छी फैमिली से बिलोंग नहीं करता कि वो सूट अफोर्ड कर सके। इसके बाद वो वहाँ पर मांगने वाला ही होता है, बट इतने में सारी चीज़ें कट ऑफ हो जाती हैं, उसे उस सब्जेक्ट पर बात करने का मौका ही नहीं मिलता। इसके बाद जब वो डिलीवरी करने के लिए जाता है तो उसे उसी कैफ़े में जाना था जहाँ पर यूनबिन काम करती है। इसके बाद ये दोनों एक दूसरे को देखकर सरप्राइज हो जाते हैं। इसके बाद ये दोनों एक दूसरे की कंडीशन को काफ़ी अच्छे से जानते हैं। यहाँ पर यूनबिन और चांद सोल बाहर निकल कर बातें करते हैं और यूनबिन बताती है कि उसकी घर की कंडीशन इतनी अच्छी नहीं है। वो अभी तक स्कूल में सबसे झूठ बोलती आई है कि वो कोचिंग पर जाती है, बट असलियत तो ये है कि वो हमेशा पार्ट टाइम जॉब करने के लिए आती है। यहाँ पर वो दोनों एक दूसरे की कंडीशन बताते हैं कि यूनबिन के पास इतने पैसे हैं भी नहीं कि वो एक नई ड्रेस खरीद सके न्यू ईयर फ़ोटोशूट के लिए। यहाँ पे चांसुल कहता है कि उसके पास भी नहीं है, पर दोनों की प्रॉब्लम सॉर्ट आउट तो अब होने वाली थी। यहाँ पर यूनबिन कहती है कि मेरे अंकल का एक सूट है, वो मैं तुम्हें दे दूंगी। यहाँ पर चांसुल कहता है कि मेरे पास अपना एक खुद का पजामा है, वो मैं तुम्हें दे दूंगा। इसके चक्कर में हम दोनों की जो नीड्स हैं वो पूरी हो जाएंगी। यूनबिन चांसुल की ड्रेस पहनकर न्यू ईयर फोटोशूट में जाती है। यहाँ पर यूरी उसका हल्का सा मेकअप कर देती है। इसके बाद ये सभी अपने फ़ोटोशूट के लिए जाने लगते हैं। यहाँ पर हमारे ड्रामा के हैंडसम बॉयज़ की एंट्री होती है। वैसे एंट्री काफ़ी ग्रेट ही होती है। यहाँ पर सभी लोग काफ़ी ज़्यादा हैंडसम लग रहे थे एंड सभी को लीड तो चांद सोल ही कर रहा था। यहाँ पर सभी गर्ल्स इनको देखकर सरप्राइज होती हैं कि यार हैंडसम तो हैं। इसके बाद फ़ोटोशूट स्टार्ट होता है एंड इन सभी का फ़ोटोशूट हो ही जाता है। दरअसल जीना को पता था कि चांसू के पास सूट नहीं है तो वो भी अपने घर से सूट लेकर आई थी, लेकिन जब उसने यून बेन और चांसू को एक साथ देखा तो बेचारी ने अपना सूट पीछे छिपा लिया। बट इनसिक्योरिटी तो दोनों को होने लगी थी। अब हमें पता चलता है कि जीना भी थोड़ा थोड़ा ही सही लेकिन हमारे चांसुल के लिए फील करती है। अब ये वन साइडेड लव नहीं रहा। वहीं पर हम दो ही उनकी मॉम को देखें तो वो दो ही उनका सारा सामान उठाकर बाहर फेंक रही होती हैं। दरअसल उनके हिसाब से बेटा बस पढ़ाई करनी चाहिए और किसी चीज़ में मन लगाओगे तो ये सब चीज़ में बर्बाद कर कर छोड़ेंगी। और हम दो ही उनकी बात करें तो उससे एक फिल्म डायरेक्टर बनना है, उसका पढ़ाई में मन तो है बट इसमें वो अपना फ्यूचर देखता ही नहीं है। और उसकी मॉम को लगता है सारी चीज़ें वेस्ट ऑफ टाइम है, पढ़ोगे तभी कुछ करोगे। इसके चक्कर में उसकी मॉम उसका सारा सामान बाहर फेंकने लगती है। अपनी मॉम को रुकता है कि मॉम सच में आप क्या कर रही हैं। यहाँ पर उसकी मॉम उसे डांटती हैं कि इस बार फिर से यूनमिन फर्स्ट आई और तुम सेकंड आए, ये कोई अच्छी बात थोड़ी है। यहाँ पर दोयुन कहता है कि मॉम अगली बार वो बहुत हार्ड तरीके से ट्राई करेगा, बट प्लीज़ इन सब चीज़ों को बाहर मत फेंकिए।
वो देखना अगली बार ज़रूर फर्स्ट आएगा, आप मुझ पर प्राउड करोगी मॉम, प्लीज़ इसे बाहर मत फेंको। बट मॉम कहाँ मानने वाली थी, उन्हें तो लगता था कि इससे मेरा बच्चा बिगड़ जाएगा। वो सारा सामान बटोरती हैं, बाहर फेंक देती हैं। आफ्टर दैट सभी फ्रेंड जीना की मॉम के रेस्टोरेंट में होते हैं, यानी यहाँ पर चांसोल यूनमिन को भी लेकर पहुँच जाता है। यहाँ पर जीना को लगता है कि सच में ये दोनों साथ में हैंग आउट कर रहे हैं, मतलब कुछ बात है। यहाँ पर यूरी जीना से कहती है कि सच में तुम्हें इनसिक्योरिटी तो होने लगी है, अब छुपाओ मत, अब तो तुम्हें मुझे बताना ही पड़ेगा। तभी जीना कहती है कि नहीं यार ऐसा कभी हो सकता है और तुम्हें पता ना चले, नहीं नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है। उसके बाद ये सभी लंच कर कर वहाँ से जाने लगते हैं। इसी के साथ हमारा ये पार्ट यहीं पर ख़त्म होता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट के साथ, तब तक के लिए bye bye and take care guys, and follow कर लेना एंड सब्सक्राइब भी कर लेना। फॉलो इंस्टाग्राम पर करना है, सब्सक्राइब यूट्यूब पर करना है। So bye bye.